Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question 19, 20 एंड 21। तो ध्यान दीजिएगा, पहला क्वेश्चन है 19, the value of a machine depreciates every year by 5%। If the present value of the machine be rupees 1 lakh, what will be its value after 2 years? तो यहाँ पर कहा क्या रहा है कि मशीन का जो वैल्यू है वो डिप्रिसिएट कर रहा है, मतलब घट रहा है हर साल, कितने परसेंट से? 5% से। तो ये बोला है कि यदि प्रेजेंट वैल्यू एक मशीन की 1 लाख है तो 2 साल बाद उसकी वैल्यू कितना हो जाएगी घट करके। तो देखिए ये आसान बहुत ज़्यादा है। क्या करेंगे, पहले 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 क्या करिए कि आप इसका जो प्रेजेंट वैल्यू है उसको लिख लीजिए यहाँ पर। Okay, number of zeros 5 होने चाहिए, 1 लाख। ओके, सो इतना रुपीज है आपका प्रेजेंट वैल्यू। अब एक साल बाद कितना हो जाएगा, एक साल बाद इसमें से 5% हम इसमें से माइनस कर देंगे, मीन्स हम लिखेंगे यहाँ पर 1 लाख में से माइनस कर देंगे 1 लाख का ही 5% निकाल कर। तो 5% मीन्स, uh, 1 lakh multiplied by five upon hundred, five percent. यहाँ पर दो जीरो कैंसिल हो जाएंगे यहाँ से, और 5 से मल्टीप्लाई होगा यहाँ पर, तो 1000 है आपका, 5000 हो जाएगा। तो 5000 माइनस करेंगे 1 लाख में से तो मिल जाएगा 95,000, इजंट that. तो यहाँ से माइनस करेंगे तो मिलेगा आपको 95,000। ओके, अब ये 95,000 मतलब एक साल बाद हो जाएगा इसकी वैल्यू, एक मशीन की वैल्यू यहाँ से घट करके 95,000। अब एक साल बाद और कम करना है तो ये जो वैल्यू है उसको प्राइमरी मानना पड़ेगा। अब यहाँ पे मान लो कि ये इतना वैल्यू हो गई, अब देखना है कि इस, ये जो वैल्यू है 5% इसमें से घटेगी जब एक साल बाद और, तो कितना वैल्यू हो जाएगी। तो यहाँ लिखना पड़ेगा हमें इस, इस तरीके से, हमें 95,000 में से माइनस करना पड़ेगा 95,000 का, 95,000 में से 5% निकाल कर, सो इंटू 5% मीन्स फाइव अपॉन हंड्रेड। दो जीरो कटेंगे यहाँ पर, ये कैंसिल आउट हो गया, 5 से मल्टीप्लाई कर लीजिए और यहाँ माइनस कर लीजिए तो मिलेगा आपको nine five, uh, triple zero minus five zero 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 and five, uh, five five twenty five का five, two carry over and five nine जा forty five and forty seven. So यहाँ माइनस करेंगे तो क्या मिलेगा, यहाँ देखिए 0 से 0 एंड 5, यहाँ पर 5 हो जाएगा, यहाँ पे 9 बचेगा, 9 में से 7 जाएगा 2 एंड यहाँ 4 बचेगा, 4 में 4 जाएगा 0 एंड 9 यहाँ पर एज इट इज उतर जाएगा, तो मिल जाएगा वो 90,250 रुपीज़। इसका मतलब कि 2 साल बाद मशीन का वैल्यू जो है डिप्रिसिएट होकर के nine, 90,250 रुपीज़ हो जाएगा। ओके, तो आप समझ चुके होंगे कैसे आपको फाइंड करना है आपको डिप्रिसिएशन वैल्यू।
Now question number twenty okay तो ट्वेंटी ध्यान दीजिएगा। The population of a town increases by ten percent annually तो हर साल एक टाउन का पॉपुलेशन इंक्रीज कर रहा है टेन परसेंट से। तो बोला है कि यदि present population if the present population is sixty thousand what will be its population after two years तो दो साल बाद कितना हो जाएगा पॉपुलेशन? देखिए, ध्यान समझिएगा कैसे सॉल्व करेंगे, बहुत सिंपल है ये। हमें बस क्या करना है कि इस पॉपुलेशन को इंक्रीज करना है एवरी ईयर ठीक है? कितने परसेंट से? टेन परसेंट से। सबसे पहले लिख लीजिए यहाँ पर जितना प्रेजेंट में दिया हुआ है तो सिक्सटी थाउज़ेंड आपका है, ठीक है? सिक्सटी थाउज़ेंड में हम ऐड कर देंगे टेन परसेंट। यदि हम अगले साल का निकालना चाहते हैं पॉपुलेशन कितना होगा तो तो हम यहाँ पर टेन परसेंट किसका ऐड करेंगे? सिक्सटी थाउज़ेंड का ही इंटू हम यहाँ पर मल्टीप्लाई कर लेंगे टेन परसेंट से, तो हमारा हो जाएगा ये सिक्सटी थाउज़ेंड, तो लिखेंगे ही ऐसे ही, प्लस यहाँ पर हम सिक्सटी थाउज़ेंड का टेन परसेंट निकाल लेंगे। तो टेन परसेंट निकालेंगे मतलब कि टेन अपान हंड्रेड, यहाँ पर जीरो जीरो कट गया, यहाँ पर जीरो कट गया, ये मिल गया आपको सिक्स सिक्स थाउजेंड। सो यदि हम ऐड करेंगे सिक्सटी थाउजेंड में सिक्स थाउजेंड तो आपको मिल जाएगा sixty six sixty six thousand, ठीक है। तो हमारा जो नेक्स्ट ईयर का जो पॉपुलेशन हो गया वो कितना आ गया, सिक्सटी सिक्स थाउजेंड, माने वन ईयर आफ्टर। अब दो साल के बाद कितना हो जाएगा, ठीक है। नाउ लिख सकते हैं after second, after two years, after two years. तो यहाँ पर भी फिर से हमें इस साल का भी मतलब सेकेंड ईयर भी हमें ऐड करना पड़ेगा टेन परसेंट इसका निकाल करके, that's it. तो हम यहाँ पर ऐड कर लेते हैं इतना मल्टीप्लाइड बाई टेन परसेंट। सो ये दो जीरो कैसे कैंसिल होंगे, यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा, मिल जाएगा सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। तो यदि हम ऐड करते हैं सिक्सटी सिक्स थाउजेंड में सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, आपको मिल जाएगा जीरो जीरो, यहाँ मिल जाएगा six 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 twelve two one carry over and seven, mean seventy two thousand six hundred. This is the population of the town after two years. तो आपको समझ में आ गया होगा कि करना क्या है। जो भी प्रेजेंट पॉपुलेशन दिया रहता है, यदि अगले दो साल का, तीन साल का, जितने साल का भी पूछे, परसेंटेज कैलकुलेट करके उसमें और ऐड करते जाइए। तो एक साल का ये निकला है पहले साल, दूसरे साल में जितना निकला था ये उसी को हम यहाँ पर रख करके और उसका निकाल करके टेन परसेंट फिर ऐड करेंगे इसमें, फिर जो आएगा फाइनली वो सेकेंड ईयर के एंड में हो जाएगा। यदि थर्ड ईयर का भी दिया रहेगा तो तीसरे साल में हम इसको लेंगे और इसका टेन परसेंट निकाल करके इसी में ऐड कर देंगे, ठीक है। आप ऐसा कभी मत करिएगा कि इसी को बार बार लेकर के ऐड करके निकालेंगे तो गलत हो जाएगा, ठीक है। आपको हर बार अलग अलग जो वैल्यू आ रही है उसका टेन परसेंट निकाल करके ऐड करना है, that's it.
नाउ चलते हैं 21 क्वेश्चन पर। ओके, क्वेश्चन नंबर 21 ध्यान दीजिएगा, the population of a town increases by 10% annually. तो यहाँ भी दे दिया है कि टाउन के पॉपुलेशन का जो इंक्रीजमेंट है उसका रेट है 10% पर एनम। तो एक साल में 10% इंक्रीज हो जा रहा है population. If the present population is 22,000, यदि उस टाउन का पॉपुलेशन का जो उस टाउन का जो पॉपुलेशन है वो 22,000 है present, find its population a year ago, एक साल पहले कितना था ये फाइंड करना है। तो एक बात ध्यान रखिएगा, यहाँ पर, यहाँ पर इंक्रीज करने की बात कर रहा है, इसका मतलब कि हम क्या करते हैं कि यदि पहले वाली वैल्यू पता है, मतलब यहाँ की वैल्यू पता है, तो इसमें हम प्लस करके 10% और इसके आगे वाली वैल्यू फाइंड करते हैं, ठीक है, हम ऐसे मतलब आगे बढ़ते हैं। तो इसमें क्या कर रहा है कि एक पहले जाना है, एक साल पहले का बताना है ना, तो हमें ये प्रेजेंट का पता है, एक साल पहले का पत-, बताना है। कहने का मतलब ये है कि आपको ये पता है, ये प्रेजेंट है, ठीक है, और ये एक साल पहले की बात है, 1 ईयर एगो। इसका मतलब कि ये प्रेजेंट है, तो यहाँ पर आपका दिया हुआ पॉपुलेशन है, ओ सॉरी, पॉपुलेशन है 22,000। अब आपको फाइंड करना है कि 1 ईयर एगो यहाँ पर कितना था, लेकिन हम जानते हैं कि 1 ईयर एगो जितना भी रहा होगा हम एक्स ही मानेंगे। एक्स में यदि हम 10% ऐड करते एक्स का निकाल करके तभी 22,000 आएगा, क्योंकि हम बोला क्या है कि 10% से इंक्रीज होता है एनुअली। इसका मतलब कि प्रीवियस ईयर को मान लीजिए एक्स, तो हमने मान लिया प्रीवियस ईयर में एक्स। अब उसमें क्या करेंगे कि ऐड कर देंगे 10%, किसका, एक्स का ही, तभी तो नेक्स्ट ईयर का आएगा कितना पॉपुलेशन होगा। तो नेक्स्ट ईयर का पॉपुलेशन जो है इतना दिया हुआ है जो कि प्रेजेंट पॉपुलेशन है 22,000। अब यहाँ सॉल्व कर लीजिए, आपको मिलेगा 100 plus ten x, hundred and ten x whole upon hundred is equal to 22,000। So now यहाँ पर अब एक्स की वैल्यू जो है फाइंड कर लेंगे, 22,000 multiplied by 100 whole upon 110, एक जीरो से एक जीरो कटा, 11 से कटा लीजिए, इलेवन टू जा ट्वेंटी, तो हो जाएगा 200, और 200 multiplied by 100 is 2 lakh, so, uh, sorry 20,000, so this is a 20,000। This is your answer for this question 21। So hope कि समझ में आ गया होगा question 19, 20 एंड 21। यदि तीनों में आपको जो, जो भी क्वेश्चन अच्छा लगा आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं मुझे, और यदि कोई भी डाउट होता है तब भी आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिए मुझे, ताकि मैं उसको इम्प्रूव करूंगा और आपको नए तरीके से बताऊंगा यदि नेक्स्ट वीडियो में बनाना होगा तो। Thank you so much for watching, bye.